नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों हमें वास बेसिन लगाना था तो वास बेसिन खरीदने के लिए हम मार्केट पहुँचे मार्केट में पहुँचके जैसे ही वास बेसिन हमने उठाया था ठीक उसी समय वास बेसिन वाले ने बताया कि भाई क्यों वास बेसिन खरीदने इस काम नहीं चलेगा इसके साथ 5-6 चीजे और खरीदनी पड़ेगी पहला तो ये वास बेसिन खरीदना पड़ेगा दूसरा कपलिंग खरीदना पड़ेगा तीसरा ब्रास एंकल और इसके साथ साथ CP यानि कि एक पाइप आती है जिसको हम कपलिंग पाइप बोलते हैं इसको खरीदना पड़ेगा और एक वाटर पाइप खरीदना पड़ेगा एक टोटी खरीदना पड़ेगा तो इन सब को खरीदने में कितना पैसा लगा और एक वासबेसिन लगाने में 2024 में कितना पैसा लग जाएगा इस वीडियो में हम आपसे एक एक करके फुल इंफोर्मेसन सेयर करेंगे बड़ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से वह चोटी सी रिक्वेश्ट है कि चैनल को सस्क्राइब करके वेला इकन प्रेस कर लीज़े जिससे हम आगे भी मिलते रहे हैं तो चली टॉपिक पर आते हूं देखते हैं कि वासबेसिन लगाने का हमारा कितना खर्चा गया तो सबसे पहले दुकान पर आकर हमने वासबेसिन खरीदना तो वासबेसिन आप देख सकते हैं कि पूरा यहां पर लाइन से लगी हुई है तो इन सम्में हमें ये वाला पसंद आया तो इसको पसंद करने के बाद हम अपने मन में सोची रहे थे कि भाई कम से कम 2-3 हजार का हो गई होगा लेकिन दुकानदार ने बताया कि भाई ये वाला जो वास बेसिन है केवल और केवल 900 रूपय का है तो मार्केट में यदि आप जाएंगे तो आपको लगभग 500-700 से लेकर 5000-10,000 तक का वास बेसिन मिल जाएगा कोई लिमिट ही नहीं है तो वास बेसिन खरीदने के लिए आप मिनिमम प्राइस 700 रूपय समझ सकतें कि भाई 700 रूपय से आपको वास बेसिन मिलना इस्टार्ट हो जाएगा और यदि हम इसकी बात करें तो ये 900 का था तो पसंद करने के बाद इसका जो रेट आया वो 900 रूपय आया 900 रूपय का हमारा वास बेसिन हो गया वास बेसिन खरीदने के बाद हमको लगा कि भाई अभी इसको लगा देंगे हो गया लेकिन नहीं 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 अभी बहुत सारी चीज़े खरीदना बाकी है वास बेसिन के बाद आप देख सकते हैं कि वास बेसिन में कुछ इस तरीके से कप्लिंग लगता है तो यदि हम coupling के price की बात करें तो आपको 180 रूपए से मिलना ही start हो जाता है quality जैसे जैसे बढ़ाएंगे आपको एक से बढ़तर एक coupling मिल जाएगी तो यदि हम इसकी बात करें तो भाई 200 रूपए का ये coupling हो गया नेक्ष्ट इदि हम ब्रास एंगल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि नीचे कुछ इस तरीके से वास बेसिंग में एक एंगल लगता है जिससे पानी की सप्लाई आप अन ओफ कर सकते हैं तो यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो भाई ये हमें 300 रूपे का एक पीस मिल गया और एक ही लगता ही है तो 300 रूपे का हमारा ब्रास एंगल हो गया नेक्ष्ट आप देख सकते हैं कि इसी ब्रास एंगल में एक पाइप लगती है यदि हम प्राइप की प्राइस की बात तो यदि हम इस पाइप के प्राइप की बात करें, तो एक सो पचास रूपए की ये पाइप हमें मिल गई, निक्ष्ट आप देख सकते हैं कि वास बेसिन में कुछ इस तरीके से एक बड़ी सी पाइप लगती है, तो यह हमें 90 रूपए की एक पीस मिल गई, आपको मार्केट में टोटी का जो रेट है न, उसका लिमिट तो कोई है ही नहीं, बट मीडियम बेस्ट क्वाल्टी की बात करें, तो आपको साड़े 500 रूपए में बहुत ही बढ़िया टोटी मिल जाएगी, जैसा कि आप यह देख सकते हैं, तो साड़े 500 की टोटी हो गई, प्लस एक चीज तो 500 रूपए labor rate हो गया, आप चली टोटल करके देख लेते हैं कि एक वास बेसिन लगाने में 2024 में कितना खर्चा हो रहा है, तो टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि एक वास बेसिन लगाने में 2690 यानि कि 2690 रूपए का खर्च हो गया, और यहाँ पर हमने आपको ए इसा खर्च करना चाहेंगे, उस हिसाब से भी आपको मिल रहेगा, तो अभी के लिए बस इतना ही उमेद है, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा, कि साल 2014 में इस तरीके से वास्पेसिन लगाने में कितना खर्च हो जाएगा, यदि आपको वीडियो अच्छा अच्छा लगा तो वीडियो को सेयर कर दीचे, अपना ख्याल रखिए और अपने ममी पापा का अपने से भी जादा ख्याल रखिए, इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं, धन्यवाद